नमस्कार दोस्तों, Trendy MDUians YouTube चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, mdu एग्ज़ाम्स को लेकर जो 20 तारीख से शुरू है, mdu की पूरी तैयारी थी और फ़िलहाल कल शाम को सभी कॉलेज, सभी यूनिवर्सिटियों को बंद करने के आदेश जारी किए गए हैं। मैं आपको शुरू से सारी बताऊंगा और ज़्यादा चांस है mdu के एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड होने के, वो भी क्यों और कब इसका नोटिस और कब इसकी पूरी ऑफिशियल जानकारी आ सकती है, कहां पर आ सकती है, सबसे पहले वो आप लोगों को पूरी खबर बताई जाएगी। तो इस वीडियो को अंत तक देखना ना भूलें और जो चैनल पर पहली बार आया हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दे। तो दोस्तों पहले चलते हैं ऑफिशियल नोटिस पर बंद के। तो दोस्तों ये थी गाइडलाइंस जो सरकार ने कल जारी करी। इसके अलावा एक फेक नोटिस भी वायरल हो रहा था, वो भी मैं आप लोगों को दिखा दूंगा। यहाँ पर ये गाइडलाइंस आधिकारिक हैं जो 16 तारीख से लागू की गई हैं देर शाम को। तो इसमें थर्ड पॉइंट था, यहाँ पर फोर्थ पॉइंट कि सभी स्कूल, जितने भी हरियाणा के स्कूल हैं, प्राइवेट हो सरकारी हो, जितने कॉलेज हैं, जितने कोचिंग इंस्टीट्यूट हैं और कुल मिलाकर यूनिवर्सिटी भी बंद होगी, आईटीआई हैं, लाइब्रेरीज़ हैं और mdu की लाइब्रेरी को भी बंद किया जाएगा, ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट हैं, गवर्नमेंट हो या प्राइवेट, सबके सब बंद रहेंगे 30 तारीख तक। तो इसका मेन बात है कि क्या बंद रहेगा वो मैं आप लोगों को बता दूं कि ऑफलाइन क्लास बंद रहेगी। मेन बात यही आई है निकल कर, ऑफलाइन क्लास बंद रहेगी। और बहुत से यूनिवर्सिटियों ने अपने एग्ज़ाम भी पोस्टपोन्ड करे हैं, उनके अगर मैं नाम गिनाऊं तो CBLU Bhiwani ने अपने एग्ज़ाम 17 से 30 के सभी पोस्टपोन्ड कर दिए हैं। CRSU Jind ने भी पोस्टपोन्ड कर दिए हैं 17 से 30 के सभी एग्ज़ाम। और IGU Rewari ने भी अभी थोड़ी देर पहले ऑफिशियल नोटिस निकालकर अगले आदेशों तक अपने आने वाले एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड कर दिए हैं। तो ये सारी यूनिवर्सिटियों ने पोस्टपोन्ड करें हैं। साथ में KU ने भी अपने यूनिवर्सिटी के ऑफलाइन क्लासेस और ऑफलाइन काम का नोटिस बंद निकाल दिया है कि यूनिवर्सिटी बंद रहेगी। और साथ में अभी मैं आप लोगों को कॉलेज के नोटिस, हॉस्टल बंद के नोटिस वो भी दिखाता हूँ। ये है दोस्तों हरियाणा के उच्चतर शिक्षा विभाग, शिक्षा निदेशालय बोलते हैं जिसे, उसका नोटिस जिसे सभी सरकारी, private, government college, private college सभी को भेजा गया है, जिसमें यहाँ पर 42 के करीब पेज की SOP थी जो पहले जारी की गई थी कि ऐसे ऐसे रहना है, वो सारी चीज़ें। और कहा है कि यूनिवर्सिटी कॉलेज जो भी हो वो 30 तारीख तक बंद रहेंगे, इसके सख्त आदेश दिए गए हैं, जिसमें डिज़ास्टर मैनेजमेंट एक्ट के अंदर कार्रवाई की जाएगी, ये साथ है। तो सभी ऑफलाइन क्लासेस बंद रहेंगी। इसके अलावा दोस्तों ये था कि एक फ़ेक मैसेज वायरल हो रहा है वीकेंड के लॉकडाउन का, तो ये हरियाणा का बिल्कुल सही था, एक फ़ेक मैसेज वायरल हो रहा है, वो भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो दोस्तों ये है वो फेक नोटिस जिसमें वीकेंड के लॉकडाउन सैटरडे संडे की बात की गई है, जिसे हरियाणा सरकार ने कहा था कि ये फेक है। तो ये किसी के वहम में हो तो उसका वहम दूर कर देना।
और ये दोस्तों कॉलेजों ने भी अपने लेवल पर नोटिस निकाल दिए थे, ये कल ही नोटिस निकाला था और उस बारे में बात करते हैं। तो इन नोटिस में लिखा गया है कि ऑनलाइन क्लास लगेंगी। जो भी कॉलेज के द्वारा इन्फॉर्मेशन दी जा रही है उनमें कहा जा रहा है कि ऑनलाइन क्लास लगेंगी। और जो मेन बात आती है कि एडमिनिस्ट्रेशन वर्क भी जारी रहेगा, तो ये बात निकल कर आई है। तो मेन मुख्य बात है कि सिर्फ़ और सिर्फ ऑफलाइन क्लास बंद हुई है और कुछ भी बंद नहीं हुआ है। और एग्ज़ाम एग्ज़ाम यूनिवर्सिटी ने, सभी यूनिवर्सिटी ने अपनी मर्ज़ी से पोस्टपोन्ड करें एग्ज़ाम कोविड को देखते हुए कि सरकार ने इतना बड़ा फैसला लिया है तो यूनिवर्सिटी प्रशासन भी अपनी तरफ से फैसले ले रहे हैं। और अब बात आती है मुख्य की MDU का फैसले के बारे में। एक बार यहाँ पर हॉस्टल बंद का भी नोटिस देख लीजिए। नेकीराम कॉलेज के छात्रावास को दोपहर 12 बजे आज खाली करने के निर्देश जारी किए गए हैं। गर्ल्स हॉस्टल का वार्डन मैम का नोटिस है। ये आप देख सकते हैं कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय के क्लोज़र का नोटिस की ऑनलाइन टीचिंग जारी रहेगी, ऑनलाइन एक्टिविटीज़ रहेंगी और यहाँ पर हॉस्टल को भी बंद रखा जाएगा, फॉरेन स्टूडेंट्स के अलावा हॉस्टल को भी बंद रखा जाएगा। और ये थी मेरी देर रात की इंस्टाग्राम पेज की हमारे की पोस्ट जो आप लोगों ने देखी भी होगी कि MDU PG first semester की परीक्षाएं जो 20 अप्रैल से शुरू थी, जिसकी MDU की पूरी तैयारी थी, तो वो पोस्टपोन करने के लाइकली है। और MDU PG के जो भी एग्ज़ाम हैं 20 अप्रैल से लेके 30 अप्रैल के, ये एग्ज़ाम जो शुरू होने हैं इनके स्थगित करे जाने के आसार हैं। तो अब बात निकल के आती है कि चार यूनिवर्सिटियों ने अपने एग्ज़ाम पोस्टपोन भी कर दिए हैं, तो आप लोगों को भी यही लग रहा होगा कि यूनिवर्सिटी पोस्टपोन करेगी एग्ज़ाम MDU के, जैसा कि हमें भी लग रहा है, और जबकि हमने तो बल्कि इन यूनिवर्सिटियों के नोटिस निकलने से पहले बता दिया था। और अब मुख्य बात आती है कि आपको सबसे पहले जानकारी कहाँ मिल सकती है, और आज यूनिवर्सिटी में ज़रूर मीटिंग हो रही होगी, इस समय फ़िलहाल 12 बजे मीटिंग हो रही होगी। और कहाँ आपको सबसे पहले इन्फॉर्मेशन मिल सकती है, तो सबसे पहले आपको दोपहर तीन बजे के करीब आप MDU के फेसबुक पेज पे, ऑफिशियल फेसबुक पेज है Maharshi Dayanand University के नाम से, तकरीबन बीस इक्कीस हज़ार लाइक हैं, तो तीन बजे आप MDU का ऑफिशियल फेसबुक पेज एक बार ज़रूर देखिएगा। और दूसरा MDU की वेबसाइट पर, MDU की वेबसाइट पर तकरीबन छः बजे के करीब ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि मुझे उम्मीद है शाम को छः बजे के करीब MDU की वेबसाइट पर परीक्षाओं को लेकर क्या फ़ैसला लिया गया है, क्या वो ऑनलाइन की तरफ रुख करेंगे या वो परीक्षा पोस्टपोन करेंगे, क्या मतलब कुछ नतीजा निकल कर जो आएगा वो छात्रों को बताने की उनकी कोशिश रहेगी, तो नोटिस आ सकता है। और बता दूं कि बहुत से स्टूडेंट्स ने सबसे पहले आप लोगों को हमने बताया था अपने इंस्टाग्राम पोस्ट पे कि स्कूल कॉलेज बंद किए गए हैं। उस समय पर किसी को अंदाज़ा भी नहीं था स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी भी बंद हो सकते हैं, तो वो एक नोटिस सडन आया था, तो बहुत लोगों को लगा था कि ये नोटिस असल भी असली भी नहीं है या नहीं है, तो वो नोटिस बहुत वायरल हुआ और बल्कि कॉलेज यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल अधिकारियों तक at the rate trendy MDUians की मार्क लगा हुआ नोटिस पहुंचा, तो उन्होंने साफ तौर पर कहा कि हमें ये नोटिस सच है और हम यूनिवर्सिटी की तरफ से गाइडलाइंस का इंतज़ार कर रहे हैं। तो यूनिवर्सिटी का रुख इस पर आना बाकी है। बाकी सारी चीज़ें अभी फ़िलहाल mdu के पीजी परीक्षाओं को लेकर ऐसी हुई हैं कि 20 तारीख से शुरू होने के आसार नहीं हैं। तो ये सारी अब ऑनलाइन की अपडेट आती है या पोस्टपोन्ड की, जैसे भी कोई अपडेट आती है आप लोगों को इंस्टाग्राम पेज पर सबसे पहले बताने की हमारी तरफ से कोशिश रहेगी। तो जो भाई पहली बार आया हो चैनल पर, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दे और इस वीडियो को शेयर कर दे, ताकि इस वीडियो में सभी नोटिस, सभी चीज़ें खुल के आप लोगों के साथ शेयर करने की कोशिश की है। और नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है, जिसमें हर मतलब जो भी नई अपडेट आती है वो देने की कोशिश रहती है, और जो भी मेरे पर्सनल व्यक्तिगत विचार भी होते हैं वो भी मैं कई बार आप लोगों के साथ साझा कर देता हूँ। धन्यवाद दोस्तों।